हेलो स्टूडेंट्स, मैं Sita Soni, assistant professor, department of zoology, GHS PG college Sujangarh. BSc part second की जो सेकंड बुक है उसकी फिफ्थ यूनिट हमारे चल रही है, जिसमें आज हम T-lymphocyte के ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं। तो T-lymphocytes क्या होती है, तो देखिए कि T-lymphocyte की जो उत्पत्ति है वो बोन मेरो या अस्थि मज्जा की स्टेम सेल से होती है, जहाँ से ये थाइमस कोशिकाओं में चली जाती है। थाइमस में यह परिपक्व टी कोशिकाओं में विभेदित हो जाती है और परिपक्व टी कोशिकाएं रुधिर परिवहन द्वारा परिधीय लसिका ऊतकों जैसे लसिका पर्व और प्लीहा में पहुंच जाती हैं। लसिका परिवहन पर्व में टी कोशिकाएं पेरिकोर्टिकल क्षेत्र में तथा प्लीहा में पेरीआर्टिकुलर परतों में स्थित होती है। T-lymphocyte आमाप में साइज में काफ़ी छोटी होती है, जिसका व्यास 4.5 माइक्रोन और इन कोशिकाओं की प्लाज्मा झिल्ली की सतह पर रिसेप्टर मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं। ये एंटीजन बंधक अणु स्थल या एंटीजन बाइंडिंग मॉलिक्यूलर के रूप में कार्य करती हैं। यह अणु कभी भी टी कोशिकाओं से अलग नहीं होते। एक ही कोशिका की सतह पर लगभग एक लाख ग्राही स्थल हो सकते हैं। ग्राही अणु दो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं के बने होते हैं जो परस्पर डाइसल्फाइड बॉन्ड के द्वारा संयोजित रहते हैं। ग्राही में स्थिर तथा परिवर्ती दो अनुक्रम होते हैं। विशिष्ट एंटीजन के प्राप्त होने पर T-lymphocyte का लसिका ऊतकों में प्रचुरोद्भवन होता है और ये सक्रिय T-lymphocyte कहलाती है। सक्रिय T-lymphocyte बार-बार विभाजित होकर T-lymphocyte का एक क्लोन बना लेती हैं। इनमें से एक कुछ T-lymphocyte जो है मेमोरी T-lymphocyte के रूप में रहती हैं, जो कि कुछ समय पश्चात यदि संक्रमण होता है तो ये मेमोरी सेल्स जो है प्रतिरक्षा करने में सक्षम होती है। एंटीजन का टी कोशिकाओं में स्थानांतरण वृहत भक्षकाणुओं की सहायता से होता है। रोगजनक के शरीर में प्रवेश करने पर रोगजनक को वृहत भक्षकाणु फेगोसाइटोसिस द्वारा अंतर्ग्रहित करके नष्ट कर देती है या वृहत भक्षकाणु रोगजनक का अर्धपाचन कर देती है तथा इनसे एंटीजन उत्पादों को पृथक कर टी कोशिकाओं को स्थानांतरित कर देती है। वृहत भक्षकाणु और टी कोशिकाओं की सतह पर प्रमुख ऊतक संयोज्यता निर्धारक या मेजर हिस्टोकॉम्पेबिलिटी डिटर्मिनेंट या कॉम्प्लेक्स एमएचसी उपस्थित होते हैं, जो उनके परस्पर अन्योन्य क्रिया के लिए उत्तरदायी होते हैं। एंटीजन का वृहत भक्षकाणु द्वारा टी सेल्स में स्थानांतरण इस बात पर निर्भर करता है कि दोनों कोशिकाओं की सतह निर्धारक समान प्रमुख संयोज्यता समित्र सम्मिश्र एमएचसी जीन्स द्वारा कोडित होते हों।
टी सेल्स के तीन प्रमुख प्रकार जो है वो पाए जाते हैं, सहायक टी कोशिकाएं, कोशिका विष टी कोशिकाएं और निरोधक टी कोशिकाएं। सहायक टी कोशिकाएं जो है और निरोधक टी कोशिकाएं हैं ये रेगुलेटर प्रकार की होती है तथा कोशिका विष कोशिकाएं जो है प्रमुख प्रभावी या इफेक्टर कोशिकाएं होती है। इनमें से प्रथम जो है आपके वो है सहायक टी कोशिकाएं या helper T cells. Helper T cells संख्या में सर्वाधिक होती है। कोशिका मध्यस्थता प्रतिरक्षा के लिए ये प्रमुख कोशिकाएं हैं तथा कई प्रकार से कार्य करती है। टी सेल्स का सक्रियण विशिष्टकृत एंटीजन के प्रभाव से होता है। यह मुख्यतः रेगुलेटर कोशिकाओं के रूप में कार्य करती है। इस कार्य हेतु यह कोशिकाएं प्रोटीन मध्यस्थ का स्रावण करती हैं जिन्हें लिम्फोकाइंस कहते हैं। लिम्फोकाइंस अन्य टी कोशिकाओं और अस्थि मज्जा की कोशिकाओं को प्रभावित करती है, जिससे सहायक टी कोशिकाओं द्वारा प्रमुख लिम्फोकाइंस जो है वो स्रावित किए जाते हैं, जैसे interleukin two, interleukin three, four, five, six, granulocyte, monocyte, उत्तेजक कारक इंटरफेरॉन गामा। लिम्फोकाइन के जो है कुछ विशेष कार्य होते हैं, specific regulatory functions of the lymphokines. पहला इसका कार्य है कोशिका विष टी कोशिका तथा निरोधक टी कोशिका की वृद्धि व प्रचुरोद्भवन को उत्तेजित करना। सहायक टी कोशिका की अनुपस्थिति में कोशिका विष टी कोशिका और निरोधक टी कोशिकाओं को उत्पन्न करने वाली क्लोन सक्रिय नहीं हो पाते और सहायक टी कोशिकाओं द्वारा स्रावित लिम्फोकाइन प्रमुखतः इंटरल्यूकिन सेकेंड कोशिका विष टी कोशिकाओं तथा निरोधक टी कोशिकाओं की वृद्धि व उनके प्रचुरोद्भवन के लिए उत्तरदायी होता है। बी सेल्स की वृद्धि तथा इनके प्लाज्मा कोशिकाओं में विभेदन को ये उत्तेजित करता है। बी lymphocyte की वृद्धि, गुणन, प्लाज्मा कोशिकाओं में विभेदन, प्रतिरक्षी निर्माण एंटीजन के प्रभाव से होता है, परंतु ये प्रक्रियाएं सहायक टी कोशिकाएं या टी सेल्स की सहायता से भी होती है। सभी इंटरल्यूकिन विशेष विशेषतः इंटरल्यूकिन फोर, फाइव और सिक्स के प्रभाव से ये बी lymphocyte अनुक्रिया दर्शाते हैं। यह इंटरल्यूकिन इसी कारण से और बी कोशिकाओं के उत्तेजक कारक या बी कोशिका वृद्धि कारक कहलाते हैं।
लिम्फोकाइन जो है वो वृहद भक्षकाणुओं को प्रभावी व सफल फेगोसाइटिक क्रिया के लिए उत्तेजित करता है। इसके अतिरिक्त इंटरल्यूकिन टू सीधे ही धनात्मक पुनर्भरण प्रभाव के द्वारा स्वयं हेल्पर टी सेल्स को उत्तेजित कर सक्रिय कर देती है और इस प्रक्रिया के द्वारा आक्रामक रोगजनक के प्रति प्रतिरक्षा तंत्र और अधिक सक्रिय हो जाता है। नेक्स्ट आपके इसके अंदर आता है साइटो कोशिका विष टी कोशिका या cytotoxic T cells. Cytotoxic T cells क्या होती है देखिए, तो कोशिका विष टी सेल्स सीधे ही कोशिकाओं पर आक्रमण कर सकती है, इसलिए इन्हें साइटोक्सिक्स साइटॉक्सिक जो है टी सेल्स कहते हैं और सूक्ष्म जीवों को मारने या नष्ट करने में ये सक्षम होती है, इसलिए इन्हें किलर सेल्स भी कहते हैं। किलर सेल्स कोशिकाओं की सतह पर ऐसे ग्राही प्रोटीन उपस्थित होते हैं जो ऐसे सूक्ष्म जीव या कोशिकाओं से संयोजन करते हैं जिनसे इनके बंधक विशिष्ट एंटीजन हो। संयोजन के पश्चात जो किलर सेल्स है वो टी कोशिका छिद्र हेतु प्रोटीन पोरफोरिन्स परफोरिन्स जो है वो सीक्रेट करती है। परफोरिन प्रोटीन की सहायता से कोशिकाओं की झिल्ली में बड़े बड़े छिद्र बन जाते हैं। इसके साथ ही कोशिका विष टी कोशिका कोशिका विष पदार्थ लिम्फोटॉक्सिन का स्रावण करती है, जो कोशिकाओं को नष्ट करने में सहायक होते हैं। जिस कोशिका पर विषकारी टी कोशिकाएँ आक्रमण करती हैं वह काफ़ी फूल जाती है और अंत में नष्ट हो जाती है। कोशिका विष टी कोशिकाएँ विशेषतः उन ऊतक कोशिकाओं के लिए घातक होती है जो विषाणुओं के लिए दोष के रूप में कार्य, दोषी के रूप में कार्य करती है। अर्थात ये जो साइटोक्सिक टी सेल्स है या किलर सेल्स है, ये वायरस या वायरस से रिलेटेड जो एंटीजन है उनको मारने का कार्य करती है। Suppressor T cells, suppressor T cells जो है वो दूसरी टी कोशिकाओं या सहायक टी कोशिका व कोशिका विष टी कोशिका के कार्य को सरप्रेस करती है, संदमित करती हैं। इस प्रकार निरोधक टी कोशिकाएँ एक प्रकार से दूसरी कोशिकाओं के कार्य का नियमन करने का कार्य करती है। आधिक्य प्रतिरक्षा क्रियाएँ शरीर को नुकसान पहुँचा सकती है, इसलिए निरोधक टी कोशिकाओं को सहायक टी कोशिकाओं के साथ नियामक टी कोशिकाओं के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। प्लाज्मा कोशिकाएँ, प्लाज्मा कोशिका का प्रमुख कार्य प्रतिरक्षी का संश्लेषण एवं स्रावण होता है और बी lymphocyte के विभेदन की अंतिम अवस्था को ये प्रदर्शित करता है। प्लाज्मा कोशिकाएँ एंटीजन के शरीर में प्रवेश करने पर इसे वृहत भक्षकाणु फेगोसाइटोसिस द्वारा अंतर्ग्रहित कर लेती है और वृहत भक्षकाणु एंटीजन को बी lymphocyte को स्थानांतरित कर देती है।
एंटीजन से बी lymphocyte सक्रिय हो जाती है। बी lymphocyte के सक्रियण में सहायक टी कोशिका भी सहायता करती है। सक्रिय बी lymphocyte में अब वृद्धि होती है और बार बार विभाजित होती है। इनमें कुछ बी lymphocyte कोशिकाएँ प्लाज्मा कोशिकाओं में विभेदित हो जाती हैं। प्लाज्मा कोशिकाओं की पूर्ववर्ती बी कोशिकाएँ प्लाज्मा ब्लास्ट कहलाती हैं। प्लाज्मा ब्लास्ट में कोशिका द्रव्य विस्तृत होता है तथा कणिकामय अंतःप्रद्रव्यी जालिका पाई जाती है। प्लाज्मा ब्लास्ट विभाजित होकर प्लाज्मा कोशिकाएँ बनाती है और बार बार विभाजित होकर चार दिनों में लगभग 500 प्लाज्मा कोशिकाएँ एक प्लाज्मा ब्लास्ट के रूप में बन सकती हैं। परिपक्व प्लाज्मा कोशिका गामा ग्लोबुलिन उत्पन्न करती है। एक प्लाज्मा कोशिका लगभग 2000 अणु प्रति सेकंड गामा ग्लोबुलिन उत्पन्न कर सकती है। परिपक्व प्लाज्मा कोशिका आकार में अंडाकार होती है। इनका व्यास 6 से 20 माइक्रोन तक होता है। केंद्रक गोल और अपकेंद्रीय होता है। केंद्रिक छोटा होता है, इसका केंद्रिका जो है छोटी होती है। केंद्रक में अरीय रूप से व्यवस्थित हेटेरोक्रोमेटिन एक चक्र में विन्यासित होता है। कोशिका द्रव्य इसका क्षारकीय होता है। इसमें अंतःप्रद्रव्यी जालिका बहुत सारी और गोल्जी काय विकसित होती है। संरचना की दृष्टि से प्रतिरक्षा ग्लोबुलिन उत्पन्न करने की फैक्ट्री के समान होती है। इस प्रकार प्लाज्मा कोशिकाओं का जीवन काल दो या तीन दिन होता है। एक प्लाज्मा कोशिका एक प्रकार की ही विशिष्ट प्रतिरक्षी स्रावित करती है। Okay students, thank you, have a good day.